हुआ है गाइज वेलकम बैक टो माई यूटूब चैनल अंजली कुकरेथी तो आज हम गाइज करने वाले हैं एक काश की बॉटल पे क्राफ्ट या कह सकते हैं पेंट तो उसके लिए मैंने लिया है यह फाब्रिकाइल कलर और फाब्रिकोल जिसको हम मिक्स कर लेंगे एक टार हा अधा जो कि खतम हो गया है आप आप इस तरीके से पेंट करेंगे बड़े बरश से य है पूरी बॉल्टल को कलर करेंगे एंड गाइज मुझे ये करने में ये पूरा प्रॉसेस करने में 10 से 15 मिनट लगे हैं अगर आप करेंगे तो आपको भी बस इतना ही टाइम लगने वाला है बहुत ही शॉट कट ये तरीका है तो ये देख सकते हैं मैंने जो अपनी पूरी बाटल कर ली है कलर ब्लू कलर से तो अब हम इसमें बनाएंगे डॉटिट पेंट तो ये ड्रॉपलर आप एरबड का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास पॉफ है तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं तो मैंने वाइट कलर लिया है और वाइट कलर से रैंडम डॉट्स बनाएं कुछ बड़े कुछ छो सकते हैं उसके बाद आप इसमें कोई और कलर भी लगा सकते हैं लाइक अब मैं सेकंड जो कलर लगाने वाली हूं वो है यलो तो अगेन मैं डॉपलर से ही इसे डॉट बनाऊंगी कुछ छोटे कुछ बड़े इसी तरीके से पूरी बाटल में मैंने यलो कलर के डॉट्स भी बना लिए हैं इसके लावा कलर आप ग्रीन ले सकते हैं पिंक ले सकते हैं जो कि इसमें उभर के आया याने डिफ्रेंट लगे नेक्स मैंने कलर जो लिया है वो लिया है औरेंज औरेंज कलर से अब मैं बनाने वाली हूं इसमें डाट तो जितना भी आपको स्पेस दिख रहा है ने इसमें खाली-खाली सब मैं डाट बना दीजिए थोड़े पास-पास बनाईए तो बहुत अच्छे लगेंगे और डाट बनाने में तो आपको ज्यादा मेहनत भी नहीं करनी है देख सकते हैं मैं पूरी बाटल में बना लिया है एंड आप उपर से इस तरीके से मैं लीप्स बनाऊंगी इसमें क्योंकि और डी बॉटल में डिजाइन था तो देख सकते हैं आप यह ब्यूटिफूल सा पेंट हो चुका है हमारी बाटल में यह बहुत ज़्याद करने के लिए तो मैंने अलमीरा में इस तरीके से डाकोर किया है इसके लावा आप इसे अपने कीचन में चाफिर आप अपने बैट की साइट टेवल में भी से प्लेस कर सकते हैं लाइक तीस तो मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए क्राफ्ट के साथ तब तक के लिए पाई टेकर